प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी आज़न औशुदी दीवस सम्हारों को समबोधित करेंगे इस अफसर पर शिलोंग के इंदरा गांधी छेतरिय स्वास्त और चिकेचा सन्थान पिचत्तर सौवेज़ ज़न औशुदी केंदर को राश्ट को समर्पित करेंगे प्रधानमंत्री कार्याले से जारियक बयान के मुताबिक PM मोधी वीडियो कॉन्फरेंस से इस कारेक्रम में शामिल होंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोधी आज कॉलकाता के ब्रिगेट परेड ग्राउंड पर रैली करेंगे भाचपा ने फरवरी में परिवर्तन यात्रा शुरू की थी अब इसके समापन मौके पर ये रैली आयोजित की जा रही है भाचपा निताओं का कहना है कि रैली में भीड होगी जो पिछले सारे रिकॉर्ड सोड़ देगी केलाश विजवर्गी के मुताबिक रैली में फिल्म अभीनेता मितुन चक्रवर्ती भी शामिल होंगे कॉंग्रिस ने असम विधानसभा चुनाव के लिए अपने 40 प्रतियाशियों की पहली लिस्ट जारी कर दी है असम की 126 सब दस्तरी विधानसभा के चुनाव तीन चर्णों में होने हैं चुनाव आयोग के मताबिक असम में मद्दान की प्रक्रिया 27 मार्ट से शुरू होगी साथ ही 2 मई को परिनामों की घोशना होगी पश्चिम मंगार की चुनाव की तारीकों का एलान होते ही टीमसी और बीजेपी एक दूसरे पर हमलावर हो गई है वहीं आज मुख्यमंत्री ममता बेनर जी रसोई गयास के खिलाफ सिली गुडी में विरोध परदर्शन करेंगी ममता अज्चिली गुडी में रसोई गयास के बड़ते दामों के खिलाफ पधियात्रा निकालेंगी पीम नरेंद्र मोदी ने आजजन औशुद्धी वीवस के मौके पर जन औशुदी केंद्र का उधगाटन किया है उन्होंने इस जन औशुद्धी केंद्र को राष्ट को समर्पित किया है साथ ही अपने संबोधन में लोगों को इससे जुड़े लाब बताए है पीम ने कहा है कि पैसे की कमी के कारण लोगों को दवा खरीदने में दिक्कत ना आए इसी के लिए ये जन औशुद्धी यूजना शुरू की गई है इसी के साथ ही पीम ने भारत के विग्यानी को पर गर्व और महिलाओं की आत्म निर्भरता पर भी चर्चा की है संसत के बज़ट सत्र का दूसरा चरण सोमवार यानि कल से शुरू होगा संसत के बज़ट सत्र का पहला चरण 29 जनवरी को शुरू हुआ था और 28 फरवरी को खतम हो गया था केंद्रिये बज़ट को वितमंतरी निर्मला सीता रमन ने एक फरवरी को पेश किया था लोकसभा अध्यक्ष ओम बिल्ला ने ये सूचना दी है कि ये दूसरा चरण कल से शुरू होकर 8 अप्रेल को समाप्त होगा भुगली की एक बैठक में सब्त ग्राम विधान सभा के टीमसी उमीदवार तपंदास गुपता ने मद्दाताओं को धमकी दी है विधायक ने राजविधान सभाचुनाव में वोट नहीं मिलने पर मद्दाताओं को गंभीर परिणाम भुगतने की धमकी दी है क्रिशी मंत्री नरेंज सिंग ने एग्रिविजन के पांचवे राश्टे सम्मेलन को संबोधित किया है जिसमें तोमर ने कहा है कि सरकार आंदूलनकारिक किसानों की भावनाओं का सम्मान करती है साथ ही क्रिशी कानूनों में संशूधन के लिए भी तयार है तोमर ने ये भी बताया है कि सरकार ने क्रिशी में निवेश को बढ़ावा देने और किसानों को अपनी उपज बेचने की आजादी देने के लिए इन तीन कानूनों को पारित किया है आज केंद्री मंतरी अमिट्शहा तमिलाडू के दौरे पर है तमिलाडु चुनाव के लिए अमिच्छा कन्या कुमारी के सुचंद्रम मंदर के दर्शन के लिए वहाँ पहुचे है इसके अलावा शाह कन्या कुमारी में एक रोड-शो भी कर रहे हैं यहां अमिच्छा ने डोर-टो डोर क्याम्पेइन का भी आयोजन किया है अमित्षा ने कहा है कि इस बार तमिलाडू में हमारे गटबंधन की सरकार बनेगी बजट सत्र का दूसरा चरण 8 मार्च यानि कल से शुरू होने वाला है इस बीच कॉंग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी ने बजट सत्र के दूसरे चरण में मोधी सरकार को घेरने के लिए रणीती बनाने के लिए बैठक बुलाई है प्रधान मंत्री मोधी की रैली से पहले बंगाल में हिंसक जड़प की खबर सामने आई है भाजपा सांसद अरजुन सिंग ने ये दावा करते हुए ट्वीट किया है कि आज रैली से पहले ही बीजेपी के कारेकरता पर टीएमसी के गुणों ने हमला किया है अरजुन सिंग ने ये दावा किया है कि 12 साट में हमला किया गया भाजपा के कारेकरता पीएम की रैली में शामिन होने के लिए निकले थे अर्जुन सिंग ने साथ ही ये भी कहा कि बंगाल की जनता EVM के जरीयब जवाब देगी आईकर विभाग ने आभुशनों का कारोबार करने वाले दक्षिन भारत के सबसे बड़े कारोबारी के परीसर में छापे मारी की है जिसमें 1000 करोड रुपे की आगोशित आयका भी पता चला है केंद्री प्रतियक्ष कर बोड ने आज इस बात की जानकारी दी है बोड ने हलाकि इस बात का खुलासन नहीं किया है कि किन किन कारोबारियों के परीसरों में छापे मारी हुई है दिल्ली के बाला साहिब गुर्दुवारे में गुरू हरी किशन किड्नी डालेसिस सेंटर की आज से शुरू आत हुई है इसे दिल्ली सिख गुर्दुवारा प्रबंधन कमेटी की तरव से शुरू किया गया है ये अस्पताल दिल्ली के सरायकाले खाम इस्तित हैं दावा किया गया है कि ये देश का सबसे बड़ा किड्नी डालिसिस हॉस्पिटल है जहां 101 बैड है जिनकी संख्या एक साल में हजार कर दी जाएगी। दिल्ली सिख गुर्दुवारा प्रबंधन कमेटी ने कहा है कि अस्पताल में मरीजों का इलाज मुफ्त होगा। किसान अंदोलन को 100 दिन पूरे हुए हैं इस बीच किसान संगटनों का ये दावा है कि 8 मार्च को अंतर राष्टिये महिला दिवस के मौके पर पंजाब के कई हिस्सों से लगबग 40,000 महिलाएं किसान अंदोलन में शामिल होगी। मिफुन चकरवर्ती ने भाचपा में शामिल होकर सभी अटकलों पर अब्विराम लगा दिया है। वही मिथुन चक्रवर्ती ने भाजपा का पटका भी धारन किया मंच पर आने के बाद मिथुन चक्रवर्ती कैलाश विजेवर्गी की उपस्थिती में पार्टी में शामिल हुए भाज़वा में शामिल होने के बाद मिथुन ने कहा कि मुझ पर भरोसा रखिये मैं जो कहता हूँ वो मैं करता हूँ मोधी सरकार के मंतरी गिरिराज सिंग ने एक विवादत बयान दिया था जिसमें कहा था कि अगर अधिकारी नहीं सुनते हैं तो उन्हें बाद से मारो इस पर पूर्व उपमुख्य मंतरी तेज़स्वी यादव ने गिरिराज पर पलटवार किया है कहा है कि गर्थी उजागर करने वाले पत्रकारों पर नितीज सरकार F.I.R करती है लेकिन हिंसा फलानी वाले मंतरियों को सरकार पुरुसकार देती है प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी आजपश्चिम बंगाल के दौरे पर हैं विधान समद चुनाव की तारीकों की घोशना होने के बाद PM मोदी कॉलकाता में पहली रैली संबोधित कर रहे हैं कॉलकाता में चुनावी हुंकार भरते हुए PM मोदी ने कहा कि बंगाल उन्नती, शान्ती और प्रगती चाहता है इस दौरान PM ने युवाओं को उजवल भविशे के सपने दिखाए विकास के वादे किये इतिहास का जिक्र भी किया और उपक्ष पर जम कर हमला किया पॉंग्रिस के पूर्वध्यक्ष राहुल गांधी ने आज एक बार फिर सरकार पर हमला बोला है राहुल ने MSP देने की मांग करते हुए लिखा है जीवी का अधिकार है उपकार नहीं इससे पहले भी उन्होंने शनिवार को किसान का मुद्धा उठाते हुए कहा था अन्नदाता मांगे अधिकार सरकार करे अत्याचार बिहार में राज्ट्रिय लोक समता पार्टी छोडने वालों का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा है शनिवार को 41 नेताओं ने सामूहिक स्तीफा दे कर RLSP से नाता तोड़ लिया पार्टी नेता विने कुश्वाहा ने दावा किया कि अभी ये सिलसिला शुरू ही हुआ है आने वाले दुनों में पार्टी के बड़े नेता भी स्तीफा दे सकते हैं पश्चिम बंगाल में सियासत तेज है रैलियों और सबाहों का दौर भी चल रहा है राजे की मुख्यमंती ममतब अनर जी आजसिली गूरी में पधियात्रा कर रही है पधियात्रा से पहले उन्होंने ट्वीट करके लिखा है कि लगातार गैस की कीमतों में बढ़ोतरी कर बीजेपी देश की जनता को लूट रही है महिलाओं के लिए हालात सबसे जादा मुश्किल हो गए है इसी के साथ ममतब अनर जी ने हैश्टाग इंडिया अगेंस्ट लूट का भी इस्तेमाल किया है पश्चिम बंगाल विधान सभाचुनावों में नंदी ग्राम सीट पर ममतब अनर जी के खिलाफ बीजेपी नेता शुवेंदू अधिकारी उतरे है बेहाला में एक जनसभा को सम्मूदित करते हुए शुबेंदू ने कहा कि अगर टीमसी सत्ता में वापस आती है तो राजे कश्मीर में बदल जाएगा अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही आगे की जानकारी के लिए फॉलू करें ऑथम नियूस धन्यवाज़